Welcome friend once again on the platform of Trishant Academy. और हमेशा की तरह TRISHANT ACADEMY आज भी लेके आया है one of the most searching topic. जी हाँ, मैं मिश्रा सर हमेशा की तरह आज भी बहुत ही खास वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ, आज की क्लास का टाइटल है National Symbol of India. जैसे कि मैंने देखा है कि मैक्सिमम एग्ज़ाम्स में इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन हमेशा आते हैं, चाहे वो एग्ज़ाम मान लीजिए आप आरआरबी का एनटीपीसी हो या ग्रुप डी हो या टेक्नीशियन हो या एसएससी के एग्ज़ाम्स हो गए सीजीएल वाले, तो national symbol, national flower, national animal, national aquatic animal, national river, बहुत सारे ऐसे ही पजल्ड क्वेश्चन आते हैं जो कि हम जैसे स्टूडेंट्स को, आप जैसे स्टूडेंट्स को अक्सर कंफ्यूज करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके लिए वैसे क्वेश्चंस को बहुत ही ईजी बना दूं, तो मैं आज आपके लिए टॉपिक लेके आया हूं। दोस्तों, पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं क्या-क्या कवर करूंगा। ये देखिए, There are many symbols including the national animals, bird, flower, fruit, trees and games, और बहुत सारे ऐसे होंगे। तो आप सीक्वेंस वाइज मैंने कवर कर रखा है, तो आप उसको ध्यान से देखिए और आशा करता हूं कि मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आए आपको तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों। हमारा पहला है कि national flag of India. What is the national flag of India? पीछे की जैसा आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं, उसके बारे में लिखा हुआ है कि horizontal rectangular triangle colour of the Indian saffron white and Indian green colour with Ashoka chakra और 24 spoken wheel in a navy blue at its centre. यह है पूरी definition national flag of India की। जी हाँ, नेक्स्ट मूव करते हैं। यह है हमारा National Emblem. जी हाँ, the adaptation from the Sarnath lion capital of Ashoka. जी हाँ, और मैं आपको बता दूं कि Sarnath one of the city of Uttar Pradesh near to Varanasi. जी हाँ, काशी के आसपास की ये सिटी है सारनाथ, वहाँ पे एक Ashoka कैपिटल बना हुआ है, ये लॉयन है, उसी से ही हमारे एक National Emblem को लिया गया है। ये एक नेशनल सिंबल है, तो आप इसको याद करिए, इसकी सिटी भी आप याद करिए, हो सकता है एग्जाम में ये भी पूछा जा सके। तो नेक्स्ट मूव करते हैं National Anthem. दोस्तों, आप सब जानते हैं कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में स्कूल से पढ़ रखा है जनगण मन अधिनायक जय हो। ये अब हमारा National Anthem क्यों बना, कैसे बना और किसने बनाया? तो it was composed in Bengali by the poet Rabindranath Tagore, was adopted in its Hindi version on 24 January 1950. It was first publicly sung on 27 December 1911. जी हाँ, एट द कोलकाता। तो दोस्तों, ये ब्रीफ है, इसको पॉज कीजिए, नोट डाउन कीजिए जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे और याद करिए।
चलिए अब बारी आती है vande mataram का। दोस्तों हम इसको जानते हैं, ये National सॉन्ग है। It is a Bengali poem written by Bankim Chandra Chatterjee in 1870s, which he included in his 1881 novel Anand Math. The poem was composed into song by Rabindranath Tagore. जी हाँ, रविन्द्रनाथ टैगोर ने इस पोएम को सॉन्ग के वे में कन्वर्ट किया था, लेकिन इसको लिखा गया था बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ठीक है, नाइनटीन, अ, एटीन सेवेंटीज़ में, ठीक है। तो आप याद रखिए, नोवेल का नाम भी याद रखिए और ईयर तो खास तौर से, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट पर मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है national pledge, जो हम जानते हैं कि हमने स्कूल में हर जगह हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो अब इसके बारे में जान लेते हैं कि it was originally written by the Pydimarri Venkata Subba Roy, an author and a bureaucrat in Telugu language in 1962। उन्होंने ये लिखा था तेलुगु लैंग्वेज में और first it was read in the Visakhapatnam in 1963 in a school. जब इन्होंने ये लिखा था 1962 में, तो उसके एक साल बाद जाके विशाखापट्टनम में इसको पहली बार स्कूल में इसको Pledge को, अम, बोला गया है और फिर उसके बाद से न-, इस Pledge को नेशनलाइज कर दिया गया, पूरे राष्ट्र के लिए इसको एक, अ, स्थान दे दिया गया है। तो आप याद रखिए ये कब लिखा गया, किसने लिखा और कब इसको पहली बार हमने बोलना स्टार्ट किया। चलिए अगला मूव करते हैं हम National करेंसी। दोस्तों Indian rupee symbol is derived from the Devanagari consonant. अब उसका सिंबल देख सकते हो र, हिंदी में र लिखा हुआ है और लैटिन लेटर में आर लिखते हैं हम लोग, वाज एडॉप्टेड इन 2010, ठीक है। National करेंसी हमारी है इस, अ, सिंबल की, वो देवनागरी से ही इसको लिया गया है और इसको एडॉप्ट किया गया है, क्योंकि ये एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ये जो सिंबल है इसको कब एडॉप्ट किया गया था, करंट अफेयर में पूछा जा चुका है। तो आप ये ध्यान से, ईयर ध्यान से रखिए याद कि ये 2010 में इसको हमने एडॉप्ट किया हुआ है, ठीक है। तो द-, याद करते रहिए साथ साथ में। नेक्स्ट पर हम मूव करते हैं। नेक्स्ट हमारा National Animal of India. दोस्तों 1973 की बात है, अप्रैल की बात है, हमने अपने बंगाली टाइगर को हमने एडॉप्ट किया था National Animal of India का। लार्जेस्ट कार्निवोरस है, founded only in the Indian subcontinent. ये Indian सब कॉन्टिनेंट में एक लार्जेस्ट कार्निवोरस एनिमल है। ये इसकी भूमिका जानते हुए हमने इसको अपना National Animal of India घोषित किया था।
ठीक है, याद रखिएगा कब, 1973 में। चलिए अब बात करते हैं नेशनल रिवर ऑफ इंडिया। दोस्तों हम जानते हैं गंगा हमारी माता है और हमने इसको इसीलिए भी माना है क्योंकि हम गंगा को पवित्र मानते हैं, अपनी माता मानते हैं, उसकी रक्षा करना चाहते हैं। और ये it was declare on November 4 2008। क्या नेशनल रिवर ऑफ इंडिया कौन है? हमारी गंगा माता है। Ganga is the longest river of India flowing over 2510 kilometre. सबसे लंबी नदी है ये, सबसे लंबा डिस्टेंस कवर करती है, कितना? 2510 किलोमीटर। और हमने 4 नवंबर 2008 को हमने डिक्लेयर किया था नेशनल रिवर ऑफ इंडिया कौन? गंगा को। ठीक है, तो दोस्तों इसको भी आप याद रखिएगा। और अगर हम मैं नेशनल हेरिटेज एनिमल की बात करूं तो दोस्तों on October 22 2010 by environment ministry of India हमने अपने एलिफेंट, जो हमारा एलिफेंट है उसको हमने नेशनल हेरिटेज एनिमल घोषित किया था और तभी से हम लोग इसको मानने लगे थे। तो एग्ज़ाम में अगर आएगा कि कौन सी डेट पे हमने एलिफेंट को नेशनल हेरिटेज एनिमल कंसीडर किया है तो वो डेट होगी अक्टूबर 22 2010। दोस्तों लास्ट में मैं आपको बहुत खास और ज़रूरी चीज़ बताऊंगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, अब बात आती है national aquatic animal of India declare on fifth October. याद रखिए Guwahati is the first Indian city to have an animal mascot as Gangetic river dolphin. ठीक है, गंगेटिक रिवर डॉल्फिन को हमने national aquatic animal of India declare किया था कब? फिफ्थ अक्टूबर को। ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। कहाँ पे? गुवाहाटी पे। सिटी याद रखिए, एनिमल का नाम याद रखिए और डेट याद रखिए। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं, नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया। ये भी बचपन से हमने पढ़ा हुआ है पीकॉक, लेकिन मैं अगर डेट पूछूं तो बहुत कम बच्चों को जानकारी होगी, लेकिन अब आप मेरे स्टूडेंट बन गए हैं तो आपको भी ये जानकारी हो गई होगी क्या कि फरवरी फर्स्ट 1963 को Indian पीकॉक यानी ब्लू पीकॉक को हमने अपना national bird of India declare किया था। ठीक है, तो आप डेट के वाइज याद करते रहिए। चलिए अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, वो है National Tree of India. दोस्तों National Tree जो है वो हमारा है Indian banyan, adopted on 1950। हम जानते हैं कि जो बरगद का पेड़ होता है, बरगद, नीम, हम इनकी पूजा करते हैं, उपासना करते हैं, लेकिन जो बरगद का पेड़ है हमने उसको National Tree of India घोषित किया कब? 1950 को। याद रखिएगा, ठीक है, बहुत काम आएगा ये।
चलिए अब नेक्स्ट मूव करते हैं National Flower of India. दोस्तों आप पीछे से देख सक, देख सकते हो कि बहुत ही शीतल और स्थिर जल में कमल का फूल खिला हुआ है, वही हमारा क्या है, National Flower of India है। It is a sacred flower and occupies a unique position in the art and mythology of Asian Indian. ठीक है, ये एक बहुत ही रेयर, बहुत ही स्केयर्ड Flower है और इसी की क्वालिटी को देखते हुए हमने इसको क्या किया है, अपना national flower of India declare किया है। आप इसको ध्यान से याद कर लीजिए। अब बात आती है National फ्रूट ऑफ इंडिया। दोस्तों मौसम गर्मी का हो तो आम बहुत ही मन पसंदीदा बन जाता है। तो मैं बता दूं कि National फ्रूट ऑफ इंडिया हमारा आम है, देसी आम। जी हाँ, ग्रेट मुगल एम्परर जो अकबर थे had planted about hundred thousand mango trees in Lakhi Bagh in Darbhanga, Bihar में एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे, तभी से ये National फ्रूट बन गया था हमारा। तो दोस्तों आज के लिए मैं आपको बहुत बहुत thank you करता हूं कि आप स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक हमारे साथ बने रहे। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। और अगर आपको मेरा सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक करें। और जी हाँ, लाल कलर का जो नीचे सब्सक्रिप्शन का आइकन बना हुआ है उसको ज़रूर प्रेस करें और बेल आइकन को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दें।